हेलो प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Padho India पर। आज इस वीडियो में हम करेंगे कक्षा पाँच की पर्यावरण अध्ययन की सप्ताह 26 की वर्कशीट और इसमें हम करेंगे पार्ट नंबर 18, जाएँ तो जाएँ कहाँ, भाग तीन के प्रश्न उत्तर। शुरू करते हैं वर्कशीट को हल करना। प्रश्न एक देखिए, सही विकल्प चुनकर सही का निशान लगाना है। प्रश्न है, यात्रा के परिवार द्वारा ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता था, वो इस्तेमाल करते थे टायर का, तो हमने टायर पर सही का निशान लगा दिया है। खा देखिए, खेड़ी गांव में बीमार लोगों का इलाज किया जाता था पौधों से दवाई बनाकर, यह उत्तर सही है, इस पर हमने सही का निशान लगा दिया है। ग, सीढ़िया डैश की फैक्ट्री में काम करता था, सीढ़िया मछली की फैक्ट्री में काम करता था, इसीलिए हमने मछली पर सही का निशान लगा दिया है। प्रश्न दो देखिए, अब इन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। क, खेड़ी गांव और सिंदूरी गांव के बच्चों के जीवन में क्या अंतर थे? उत्तर लिखते हैं, खेड़ी गांव के बच्चे खेती का काम भी करते थे, वे त्योहारों के समय टोली बनाकर नाचते गाते थे। सिंदूरी गांव के बच्चे स्कूल जाते थे, यहाँ पूरा दिन भगदड़ में चला जाता था। खा देखिए, लोग एक जगह से दूसरी जगह क्यों जाते हैं? उत्तर है, लोग एक जगह से दूसरी जगह नौकरी करने, इलाज करवाने या बच्चों की पढ़ाई के लिए जाते हैं। ग देखिए, धन कमाने वाले अपने परिवार के सदस्यों के नाम लिखिए। बच्चों यहाँ पर आपको अपने परिवार के उन मेंबर्स का नाम लिखना है जो धन कमाते हैं, यानी नौकरी करते हैं या कोई और काम करते हैं जिससे घर में पैसे आते हैं। मेरे घर में मेरे भैया और मेरे पापा हमारे घर के कमाने वाले सदस्य हैं। आप अपने घर के सदस्यों के बारे में यहाँ लिखेंगे। घ देखिए, जब आप अपने गांव जाते हैं तो आप अपना दिन कैसे बिताते हैं? उत्तर लिखता हूँ, मैं अपने गांव में सुबह जल्दी उठ जाता हूँ, फिर नहा धोकर खाना खाकर खेतों की सैर पर निकल जाता हूँ। वहाँ से घर आकर खाना खाता हूँ और थोड़ा आराम करता हूँ। शाम को चौपाल पर बड़ों की बातें सुनता हूँ और रात का खाना खाकर सो जाता हूँ। प्रश्न ना देखिए, जब आप अपने परिवार के बारे में सोचते हैं तब आपके मन में कौन-कौन आता है? बच्चों मेरे मन में मम्मी, पापा, भैया, दीदी, दादा और दादी आते हैं। आपके मन में परिवार का नाम लेने पर जिन जिन लोगों के नाम आते हैं आप उनको यहाँ पर लिखेंगे।
अब प्रश्न तीन में एक गतिविधि दे रखी है। यहाँ पर एक चित्र दिया गया है, इसमें दिखाया गया है कि लोग एक स्थान से दूसरे स्थान पर जा रहे हैं। इस तरह एक जगह से दूसरी जगह जाने वाले लोगों को उन परेशानियों का बहुत सामना करना पड़ता है। आपको यही बताना है कि उनको किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ता है। चलिए हम उत्तर लिखते हैं। नई जगह पर जाने पर सबसे पहले रहने की जगह की और काम की समस्या होती है। रहने की जगह और खाने पीने पर बहुत धन खर्च हो जाता है। बच्चों की शिक्षा के लिए नया स्कूल ढूंढना भी समस्या है और नई जगह पर मित्र यानी दोस्त बनाना भी मुश्किल होता है। बच्चों, यहाँ पर हमारी ये वर्कशीट खत्म होती है। अन्य विषयों की वर्कशीट के उत्तर के लिए आप हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।